Hello guys, welcome back to our channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीकॉम सेकंड सेम की बिजनेस इकोनॉमिक्स की बुक से चैप्टर नंबर वन वेजेस, जिसमें हम वेजेस देखेंगे क्या होता है, साथ ही साथ थ्योरीज ऑफ वेज डिटर्मिनेशन में गाइस हम देखेंगे marginal productivity theory of wage. तो आज की वीडियो में इस चैप्टर की फुल एक्सप्लेनेशन देखेंगे एंड बिजनेस इकोनॉमिक्स की Full Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें सारे चैप्टर्स एंड टॉपिक्स मिल जाएंगे and important questions and notes के लिए आप हमारे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको notes and important questions provide किए जाएंगे। So guys without wasting our time let's start the video. सबसे पहले देखते हैं व्हाट आर वेजेस। तो गाइस जो लेबर होता है, चाहे वो किसी इंडस्ट्री में वर्क कर रहा है, किसी फर्म में वर्क कर रहा है या फिर किसी कह सकते हो फैक्ट्री में वर्क कर रहा है, उसके लिए उसे कुछ मनी पे की जाती है, कुछ प्राइस पे किया जाता है, जिसे हम कहते हैं वेजेस। तो गाइस नेक्स्ट इसकी एक डेफिनेशन देख लेते हैं। यहाँ पे आपको दो डेफिनेशन गिवन है। सेकंड वाली करेंगे, वेजेस और wage rate are the price paid for the use of labour. तो जैसे आप क्वेश्चन लिखते हो तो एक आपको डेफिनेशन तो लिख के यानी लर्न करके रखना। नेक्स्ट हमारा topic nominal and real wage. तो guys nominal and real wage की वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, अगर ये आपने नहीं देखी तो एक बार चेकआउट ज़रूर से कर लो, ठीक है, जिसमें मैंने डिफरेंस भी बताया। ये फाइव मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये वाला टॉपिक बिल्कुल मत छोड़ना, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लेना। नेक्स्ट है गाइस इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का, जिसमें एक क्वेश्चन आता ही आता है, वो मैं आपको बताऊंगी। ये आपकी मॉडर्न थ्योरी आ जाती है या फिर आपकी marginal productivity theory for of wage आ जाती है, ठीक है। तो ये फिफ्टीन मार्क्स का इंपॉर्टेंट है। थ्योरीज ऑफ वेज डिटर्मिनेशन करेंगे तो आप इस, जैसे मैंने आपको बताया दो थ्योरीज है आपके पास, पहली आपकी marginal productivity theory of wage और दूसरी का इस जो आपकी थ्योरी आ जाती है इस चैप्टर में जो वेरी इंपॉर्टेंट है वो है मॉडर्न और demand and supply theory of wage, ठीक है। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं marginal productivity theory of wage. तो गाइस जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी है ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड एंड इंपॉर्टेंट थ्योरी है वेज डिटर्मिनेशन की। एंड ये जो first of all Van Thunen in 1883 में अपनी बुक द आइसोलेटेड स्टेट में इसको क्या किया था, एग्जामिन किया था। उसके बाद जे बी क्लार्क ने इसे आगे डेवलप किया था। अब देखते हैं marginal productivity theory of wage है क्या। तो गाइस इस थ्योरी के अकॉर्डिंग परफेक्ट कंपटीशन में लॉन्ग रन की अगर हम बात करें, लेबर जो है उसे वेजेस मिलेंगी अकॉर्डिंग टू, मतलब वेजेस जो भी हम लेबर को प्रोवाइड करेंगे या लेबर को जो भी वेजेस मिलेंगी वो हमेशा किसकी इक्वल होंगी, मार्जिनल एंड एवरेज प्रोडक्टिविटी। अब मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या होता है? तो गाइस मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होता है कि मान लो हम प्रोडक्शन कर रहे थे, ठीक है, हम मान लो मैं आपको इसका एक एग्जांपल देती हूँ जिससे आपको समझ आ जाएगा। फॉर एग्जांपल गाइस दस लेबर काम कर रहे थे किसी फर्म में एंड उससे उनको रिवेन्यू हो रही थी फर्म को दो हज़ार रुपये, ठीक है, टू थाउजेंड रुपीज़ हमें रिवेन्यू हो रही थी। बट अगर हम दस की बजाय ग्यारह लेबर यानी कि एक एक्स्ट्रा लेबर ऐड कर देते हैं तो उस समय हमें कितनी रिवेन्यू होगी, इक्कीस होगी। पहले हमें दो हज़ार हो रही थी, अब हमें इक्कीस हो रही है। तो एक लेबर लगाने से, एक लेबर लगाने के कारण हमें कितने कह सकते हो रिवेन्यू बढ़ गई है हमारी, पहले ट्वेंटी वन, पहले टू थाउजेंड हो रही थी, अब ट्वेंटी वन हंड्रेड हो रही है। तो twenty one hundred minus two thousand हमारी हंड्रेड जो है, हमें हंड्रेड एक्स्ट्रा रिवेन्यू हुई। क्यों हुई? क्योंकि हमने एक्स्ट्रा लेबर अपने वर्क में लगाया। तो इससे हम बेसिकली क्या कहते हैं, जो हमने एक्स्ट्रा लेबर लगाया जिसके कारण हमें एक्स्ट्रा रिवेन्यू हुई है, उसे हम कहते हैं मार्जिनल प्रोडक्टिविटी, ठीक है। उसके बाद इसकी डेफिनेशंस आ जाती हैं, इन दोनों में से आप सेकंड वाली कर लेना, ठीक है। उसके बाद है अजम्पशंस। गाइस जब आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तो अजम्पशंस, क्रिटिसिज्म, इसका डायग्राम मैं करवाऊंगी, वो भी आपको एज इट इज़ लिख के आना है। इसके नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगी, आपको चैनल मेंबरशिप फिफ्टी नाइन रुपीज़ में पर मंथ के लिए ज्वाइन करनी पड़ेगी। तो अजम्पशंस हैं गाइस इसकी, पहला है परफेक्ट कॉम्पिटिशन है product market and factor market में, एंड मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जो है लेबर की वो subject to diminish law of diminishing return, मतलब जितने आप लेबर्स लगाते जाओगे अपने काम में, ठीक है, अपने जैसे आप अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, जैसे हमने पहले लगाए थे दस थे, ग्यारह लगाए, जैसे जैसे आप लेबर बढ़ाते जाओगे आपकी प्रोडक्शन तो बढ़ेगी but at diminishing rate. Diminishing rate मतलब पहले तो आपकी बढ़ती रहेगी, फिर धीरे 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 आपके क्या हो जाएगा, जबकि रिवेन्यू वो क्या हो जाएगी, डिमिनिश हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट आपकी अजम्पशन, जो सारे लेबर्स हैं वो होमोजीनियस होंगे, ठीक है, एंड परफेक्ट सब्सिट्यूट होंगे फॉर वन अनदर। होमोजीनियस मतलब एक तरीके के ही होंगे एंड एक की जगह हम दूसरे को क्या कर सकते हैं, सब्सिट्यूट कर सकते हैं। नेक्स्ट है फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन होगी इकोनॉमी में। फुल एम्प्लॉयमेंट का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताए हुए हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, प्लेलिस्ट में आपको वो मैंने वीडियो डाली है, एक बार वो देख लो। अगर वो क्वेश्चन कर लेते हो, I make sure that कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा होने वाला है। नेक्स्ट है जो ये लास्ट अजम्पशन है कि ये जो आपका marginal productivity theory of wage है ये लॉन्ग रन में अप्लाई होती है एंड इसमें जो टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन है वो भी आपकी क्या रहती है, कॉन्स्टेंट रहती है। तो गाइस जो हम ये थ्योरी पढ़ रहे हैं marginal productivity theory of wage, इसमें आपके दो अप्रोचेज आ जाते हैं। पहला है analysis from the point of view of industry, दूसरा है analysis from the point of view of firm. सबसे पहले हम इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। तो गाइस इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से परफेक्ट कंपटीशन में जो वेज रेट है वो इंडस्ट्री डिटरमाइन करेगी, ठीक है, कितना वेज, वेज रेट जो है लेबर्स को पे करना है, प्राइजेस जो लेबर के हैं या फिर अदर फैक्टर्स जो हैं प्रोडक्शन के, वो इंडस्ट्री डिटरमाइन करेगी, जिससे सप्लाई एंड डिमांड क्या होगी, लेबर की इक्वल होगी। तो गाइस मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी जो है वो इस अजम्पशन पे बेस है, किस किस अजम्पशन पे बेस्ड है, फुल एम्प्लॉयमेंट में। तो इस अजम्पशन के अकॉर्डिंग जो हमारी सप्लाई ऑफ लेबर है वो क्या रहेगी, फिक्स्ड रहेगी, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे आपके पास एक डायग्राम है, ठीक है, उसको देख लो, आपको समझ आ जाएगा। तो सबसे पहले गाइस नंबर ऑफ जो लेबर्स है वो हमने एक्स एक्सिस पे लिए हुए हैं, ठीक है, एंड जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर है, मैंने बताया ना अभी आपको मार्जिनल प्रोडक्टिविटी लेबर, उसको हम एम आर पी लेंगे, वो हमारी कहाँ पे है, वाई एक्सिस पे है। तो डी डी हमारा डिमांड कर्व है, यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। अब जो हमारा सप्लाई कर्व है, ठीक है, सप्लाई कर्व है ये क्या है हमारा, डाउनवर्ड है, स्लोपिंग डाउनवर्ड है, लेफ्ट टू राइट, बिकॉज यहाँ पे जो सप्लाई कर्व है लेबर का वो पैरेलल कहाँ पे है, वाई एक्सिस। क्योंकि मैंने अभी गाइस अब अभी आपको बताया, क्योंकि हमारा जो Marginal productivity theory of wage है वो इस अजम्पशन पे बेस्ड है कि फुल एम्प्लॉयमेंट है। इसके चलते जो हमारा सप्लाई ऑफ लेबर है वो क्या रहेगी, फिक्स्ड रहेगी, इसीलिए एकदम स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। और जहाँ पे हमारा supply curve and demand curve cut करेगा वो हमारा कौन सा पॉइंट हो जाता है, इक्विलिब्रियम का पॉइंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे गाइस हमारे जो वेज है या फिर वेज और मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जो है लेबर की वो इक्वल है, ठीक है। ये हमने किया from the point of view of industry. अब हम करने वाले हैं analysis of theory from the point of view of firm, ठीक है। अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो फर्म है वो डिसाइड करेगी कि कितने लेबर्स उनको एम्प्लॉयड करने चाहिए, ठीक है। एंड वेज रेट तो जैसे मैंने आपको कहा वो तो इंडस्ट्री सेटअप करेगी, इंडस्ट्री के अंदर फर्म्स हैं, ये आपको याद रखना है। इंडस्ट्री वेज रेट सेट कर रही है, मान लो उन्होंने सेट किया कि एक जो लेबर है उसको हंड्रेड रुपीज़ पर डे का मिलेगा, ठीक है। तो आगे जो लेबर है कितने लेबर रखने हैं वो अंदर जो फर्म है वो चूज़ करेगी, ठीक है। तो गाइज जो फर्म है वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करने के लिए क्या करेगी, डिमांड जो है लेबर की वो तब तक करेगी जहाँ पे जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर है वो वेज रेट के इक्वल ना हो जाए। तो गाइस इस केस में भी जो, अ, from the point of view of firm, इसमें आपके दो केसेस बनते हैं, पहला है शॉर्ट पीरियड, दूसरा है लॉन्ग पीरियड। तो गाइस शॉर्ट पीरियड में अगर जो एवरेज रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी है वो ज़्यादा होगी वेज रेट से, उस केस में आपको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होगा। मान लो आपको पहले प्रॉफिट होता था टू थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, अब आपको हो रहा है four thousand, five thousand, ten thousand, super normal profit. अब इसका मेन सिंपल ये समझो, जैसे एवरेज रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी है अगर वो आपकी वेज रेट से ज़्यादा होगी तो आपको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होगा। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अब अगर आपकी रिवेन्यू ज़्यादा होगी, मतलब आप, आपको पैसे ज़्यादा आ रहे हैं, अब दे कम रहे हो, आपको प्रॉफिट ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर एवरेज रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी यानी कि ए आर पी इक्वल होगा ए डब्ल्यू के यानी कि एवरेज वेज रेट के, उस केस में हमें नॉर्मल प्रॉफिट होगा। और अगर एवरेज रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी लेस होगी वेज रेट के, उस केस में हमें क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। अभी हमने शॉर्ट पीरियड के लिए पढ़ा। नेक्स्ट है लॉन्ग पीरियड। लॉन्ग पीरियड में अंडर परफेक्ट परफेक्ट कॉम्पिटिशन में हमें क्या होगा, फर्म को सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं होगा, ठीक है। पर यहाँ पे जो फर्म है वो इक्विलिब्रियम में हो सकती है अगर एवरेज वेज जो है मार्जिनल वेज के या फिर मार्जिनल रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी के इक्वल होगा, ठीक है। इसका एक आपका गाइस नीचे आपको एक फिगर दिया गया है, इस पे ध्यान से देखो। तो गाइस यहाँ पे नंबर ऑफ जो लेबर्स हैं वो आपके एक्स एक्सिस पे हैं, वेज और प्रोडक्टिविटी जो है वो वाई एक्सिस पे है। और यहाँ पे guys A R B, A R P जो आपका कर्व है उसे आपने ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो आ जाता है M R P, M R P जो कर्व है उसे ड्रॉ कर लेना है। तो गाइस अभी हमने पढ़ा लॉन्ग पीरियड में हमें क्या होता है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होता ही नहीं है, इक्विलिब्रियम का पॉइंट आता है। तो दोनों को हमने क्या कर देना है, यहाँ पे कट जहाँ पे हो जाएंगे ये हमारा कौन सा हो जाएगा, इक्विलिब्रियम पॉइंट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो ए डब्ल्यू है और एम डब्ल्यू है ये हमारा क्या है, इक्वल है, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस क्रिटिसिज्म। क्रिटिसिज्म के बगैर आपका क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होने वाला, तो ये भी लिख के आना है। पहला है unrealistic assumption of perfect competition. Marginal productivity theory है ये अनरियलिस्टिक अजम्पशन पे बेस्ड है कि परफेक्ट कंपटीशन, बट जो काफ़ी कह सकते हो जैसे कि मिसेस जॉन रॉबिन्सन हो गए, ये मानते हैं कि जो मार्केट में इम्परफेक्ट कंपटीशन भी होता है और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन भी होता है। नेक्स्ट है वन साइड। इस थ्योरी में सप्लाई ऑफ जो लेबर है उसे फिक्स समझा जा रहा है, बट ज़रूरी नहीं है कि सप्लाई जो है लेबर की हमेशा फिक्स्ड ही रहे, ठीक है।
नेक्स्ट है थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट। ये माना गया है कि जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी है ये एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, बट रियल लाइफ में इसे यूज़ करके किस तरीके से वेज को डिटरमाइन करना है ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है एंड हो ही नहीं सकता इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट है difficulty in measuring marginal productivity. अब जैसे हम इसमें मार्जिनल प्रोडक्टिविटी निकाल रहे हैं, जैसे मैंने आपको कहा एक लेबर लगाएंगे हमें इतने ही रिवेन्यू हो जाएगी, बट इसे कैलकुलेट करना, इसको रियल लाइफ में कह सकते हो यूज़ करना, ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। नेक्स्ट है इम्प्रैक्टिकल। इस पॉइंट को गाइस एक एग्जांपल से समझो। मान लो आपके पास एक स्विंग मशीन है, ठीक है, एक टेलर आपको रिक्वायर्ड है, आप कोई भी कपड़ा या कोई भी मान लो अगर उसे शर्ट सिलवा रहे हो, ठीक है, एक ले एक टेलर जो है वो आपने स्विंग मशीन पे बिठाया हुआ है। अगर आप उस जो टेलर नंबर ऑफ टेलर उसे टू कर देते हो, बट आपके पास मशीन एक ही है, उससे आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी नहीं होगी, तो ये चीज़ रियलिस्टिक इन रियलिस्टिक आ जाती है, ठीक है, प्रैक्टिकल लाइफ में ये ज़्यादा यूज़ नहीं होती है, ठीक है। तो गाइज़ ये थी आपकी marginal productivity theory of wage. आने वाली वीडियोस में हम सारे चैप्टर्स कंप्लीट करने वाले हैं and notes and important question के लिए आप हमारे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं एंड फुल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी डाल दिए हैं, बट वो सिर्फ वीडियो जो है वो मेंबर्स के लिए होगी, तो फटाफट से Simplified Study Official के मेंबर बन जाओ। तो आज की वीडियो में इतना ही। होप सो वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करो, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करो एंड कमेंट करके बताओ नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे हो। आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.